चलिए पूरे बुक से टॉप निन्यानवे गो लघु उत्तरीय प्रश्न, जिसे हम लोग दो नंबर वाले क्वेश्चन बोलते हैं ना, जिसे हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन बोलते हैं, ठीक है। यानी पूरे बुक से निन्यानवे को आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको बताने वाले हैं, इससे बाहर कुछ आपके एग्जाम में नहीं आएगा। बस किसी भी हाल में आपको ये निन्यानवे को क्वेश्चन को आपको रट जाना है तो रट जाना है। अगर आप अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हैं ना, उसे कोई दिक्कत नहीं है, बस जितना आपको निन्यानवे को आपको जो क्वेश्चन करा रहे हैं ना, बस ये निन्यानवे को क्वेश्चन को किसी भी हाल में आपको रट जाना है तो रट जाना। हालांकि देखिए इस वीडियो में ही जितना आपको क्वेश्चन अभी बताएंगे ना, सभी क्वेश्चन को अभी आपको दिमाग में फिट करवाते चलेंगे, यानी आपको थोड़ा सा भी आपको दिक्कत नहीं होगा। यानी निन्यानवे को क्वेश्चन को आपको रटने में यानी याद करने में थोड़ा सा भी आपको दिक्कत नहीं होगा। अभी इस क्लास में आपको पूरा आपको दिमाग में फिट करवा देंगे। देखिए पहल का क्वेश्चन डायरेक्ट आपके एग्जाम में छपने वाला है कि विद्युतीय क्षेत्र रेखा को परिभाषित करें। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है कि विद्युतीय क्षेत्र रेखा किसे कहते हैं या विद्युतीय क्षेत्र रेखा को परिभाषित करें यानी परिभाषा लिखे। देखिए इसका उत्तर यानी इसको कैसे आप याद कीजिएगा, देखिए एक ऐसे डांटा ऐसे चिन्ह खींचिएगा, खींचने के बाद देखिए यानी दाहिने हाथ किधर है, इधर है ना, तो इसको आप ऐसे प्लस क्यू लिखिएगा। बावां हाथ कहाँ पे है, यानी बावां हाथ इधर है ना, तो यहाँ पे देखिए बावां हाथ पर ऐसे माइनस क्यू लिखिए, ठीक है। अब इसका परिभाषा बनाइएगा कैसे कि वैसे ही है जो डांटा ऐसा यहाँ पे जो खींचे है ना, इसको आप रेखा बोलिएगा कि वैसी रेखा जो प्लस यहाँ से चलकर यहाँ तक आएगी ना, उसी को हम लोग विद्युतीय क्षेत्र रेखा कहेंगे। जैसे कि देखिए वैसी रेखा क्या है कि अपने से लगा लेना है कि वैसी रेखा जो विद्युतीय, वैसी रेखा जो प्लस क्यू से होकर माइनस क्यू की ओर जाती है, यहाँ से होकर इधर से होकर इधर की ओर जाती है, यानी प्लस से होकर माइनस की ओर जाती है, उसी को हम लोग विद्युत
विद्युतीय क्षेत्र रेखा कहते हैं। बिल्कुल आपको बुझा गया होगा। देखिए यहाँ पे।
देखिए यहाँ पे परिभाषा सही तरीके से लिखा गया है कि वैसी रेखा, वैसी रेखाएं जो प्लस क्यू से माइनस क्यू की ओर जाती है, उसी को हम लोग, इसे हम लोग विद्युतीय क्षेत्र रेखा कहते हैं। बिल्कुल आपको बुझा गया होगा। यानी आपको याद करने के लिए देखिए प्लस आपको लिखना है प्लस क्यू दाहिने ओर और यहाँ पर लिखना है बावां ओरी, ठीक है। यानी प्लस से होकर माइनस की ओर जो भी रेखाएं जाती है ना, जो भी रेखा जाती है, उसी को हम लोग विद्युतीय क्षेत्र रेखा कहते हैं। बिल्कुल आपको बुझा गया होगा। चलिए दूसरा का नंबर क्वेश्चन देखिए, दूसरा का नंबर बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है कि आवेश के तीन गो गुणों को लिखे। क गो गुण के लिखना है, तीन गो गुण को लिखे। हालांकि आपको पांच गो सात गो गुण को आपको लिखवा दे रहे हैं। देखिए ये तीनों गुना पूछा गया है, तो देखिए आवेश धनात्मक और ऋणात्मक दोनों होता है। कोई भी आवेश होता है, जैसे कि देखिए आवेश का मतलब क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए कि बैटरी हो गया, क्या हो गया, ये बैटरी हो गया, अपना घर वाला बैटरी जो जिसे हम लोग टॉर्च टॉर्च हम लोग भरते हैं, ठीक है, यानी टॉर्च में हम लोग लगाते हैं, तो उसमें देखिए प्लस भी होता है और माइनस भी होता है, दोनों होता है ना, वह आवेश है। क्या है, आवेश है कि आवेश धनात्मक और ऋणात्मक, धनात्मक के मतलब प्लस और ऋणात्मक के मतलब माइनस, यानी आवेश धनात्मक और ऋणात्मक दोनों होता है। क्या होता है? दोनों होता है। देखिए थोड़ा सा आवाज़ में आपको थोड़ा सा आपको डिफरेंट बुझाएगा, हालांकि देखिए यहाँ थोड़ा सा तबीयत खराब है इसलिए आवाज़ थोड़ा सा इस तरह आ रहा है, ठीक है। हालांकि आप मेंटेन कर लीजिएगा, ठीक है, आप कर लीजिएगा। देखिए पहिलका तो हो गया कि आवेश धनात्मक और ऋणात्मक दोनों होता है, प्लस और माइनस दोनों होता है। आवेश एक अदिश राशि है। क्या है? आवेश एक अदिश राशि है। कैसे आप पहचानिएगा कि अदिश राशि है आवेश? तो देखिए ट्रिक आप सीखिए, क्या है कि कोई भी राशि आपको पहचानने के लिए बोला जाए, व और ब से स्टार्ट होगा ना, व और ब से, यानी व और ब से स्टार्ट होगा वो क्या होगा? वह सदिश होगा। क्या होगा? वह सदिश होगा। क्या होगा? सदिश। और व और ब से जो स्टार्ट नहीं होगा ना वो अदिश होगा। व और ब, तो यहाँ पे आवेश अ से स्टार्ट हुआ तो अ, व और ब से है नहीं ना है, तो व और ब से जो भी स्टार्ट होगा वो सदिश होगा, आ व ब से जो नहीं स्टार्ट होगा ना वो अदिश होगा। क्या होगा? अदिश होगा। तो यह क्या है? व और ब से थोड़े स्टार्ट है नहीं ना है, तो यह क्या है? अदिश राशि है। बिल्कुल आपको बुझा गया होगा। और जो व और ब से स्टार्ट होगा ना वह सदिश राशि होगा। बिल्कुल आपको बुझा गया होगा। चलिए यहाँ पे देखिए, चलिए कि आवेश एक परिणाम वेग पर निर्भर नहीं करता। आवेश का जो वेग होता है ना, आवेश जो है इसका जो वेग होता है ना, वेग जो होता है ना, इसके परिणाम पर निर्भर नहीं करता है। इसका एसआई मात्रक कूलाम या क्या होता है कि इसका एसआई मात्रक कूलाम या एम्पियर पर सेकेंड होता है। क्या होता है? कूलाम या एम्पियर पर सेकेंड होता है। इसका देखिए, इसका विमीय सूत्र M zero L T A होता है या ए टी होता है। क्या होता है? ए टी होता है। कैसे ए टी होता है? देखिए आवेश यानी क्यू बराबर क्या होता है? क्यू बराबर आई टी होता है ना, आई आर टी। जो आई यानी विद्युत धारा है जिसका एसआई मतलब एम्पियर होता है, टी यानी टाइम होता है, यानी टाइम यानी सेकेंड होता है। क्या होता है? टाइम का एसआई मतलब सेकेंड होता है। यही ना होता है। जो एम्पियर को हम देखिए, एम्पियर का तो एम्पियर हो जाएगा और टाइम का टाइम हो जाएगा। क्या होगा? ए आर टी। क्या हो जाएगा? ए आर टी इसका विमीय सूत्र हो जाएगा। या ए टी आया है ना, क्या आया है? ए टी आया है, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं एम जीरो एल जीरो। जो एम का मान एक होता है, एल का मान एक होता है। एक में ए और टी से गुना कीजिएगा तो उतना ही होगा। या आप इतना लिखिए या आप ए और टी लिखिए, क्या लिखिए? इतना ही लिखिए, बात एक ही है, ठीक है। बिल्कुल आपको बुझा गया होगा। चलिए आवेश के तीन गो गुण क्या यहाँ पे पांच गो छह गो दिया गया है, आपको बिल्कुल बुझा गया होगा। चलिए यहाँ पे तीसरा का नंबर क्वेश्चन देखिए, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है कि विद्युतीय क्या है कि वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण को परिभाषित, परिभाषा लिखे या परिभाषित करे। बिल्कुल एक ही बात है, ठीक है, कि विद्युतीय द्विध्रुव आघूर्ण का परिभाषा लिखे। देखिए बराबर और विपरीत क्या होता है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये बराबर होता है, ये बराबर या विपरीत आवेश होने के कारण यह अपने अक्ष पर ऐसे ऐसे घूमते रहता है, इसी को हम लोग विद्युतीय द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं। फिर से एक बार क्या है कि देखिए यहाँ पे दो गो आवेश होता है, ठीक है, और ये बराबर और विपरीत आवेश पर ऐसे ऐसे घूमते रहता है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, विद्युतीय द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं। देखिए यहाँ पे सही तरीके से परिभाषा के बराबर और विपरीत आवेश होने के कारण वह अपने अक्ष पर घूमता है, इसी को हम लोग विद्युतीय द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं। बिल्कुल आपको बुझा गया होगा। चलिए तीन नंबर क्वेश्चन हो गया। चौथा नंबर क्वेश्चन देखिए, चौथा नंबर क्वेश्चन है कि विद्युत क्षेत्र से आप क्या समझते हैं, विद्युत क्षेत्र से आप क्या समझते हैं। तो देखिए आपका जहां पर भी है ना वहां से देखिए कि उत्तर किस दिशा में आपका पड़ता है, ठीक है। अब वहां पे आप किस दिशा में पड़ता है, आप बैठा लिए कि इधर दाहिने साइड पड़ता है, इधर पड़ता है, उधर पड़ता है, आप बैठा लीजिए। अब परिभाषा बनाइए कि इकाई उत्तरी ध्रुव पर, यानी उत्तर आपको देख लेना है कि किस किस दिशा में हमारा पड़ता है, ठीक है। अपना दिशा देख लेना है कि उत्तर हमारा किस दिशा में पड़ता है। तो अब आपको दिमाग लगाना है कि इकाई उत्तरी ध्रुव पर, मान लीजिए कि इस दिशा में यहाँ पे आपका उत्तर पड़ता है, ठीक है। तो इकाई उत्तरी ध्रुव पर यहाँ पर कार्य करने वाले बल को हम लोग विद्युतीय क्षेत्र कहते हैं। क्या कहते हैं, इसी को हम लोग विद्युतीय क्षेत्र कहते हैं। इसका एसआई मात्रक एन सी इनवर्स होता है, इसे ई से सूचित करते हैं। बस इतना भी लिख दीजिएगा तब वो चलेगा, या ई बराबर एक सूत्र होता है एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन जीरो या क्यू बटा डी स्क्वायर, जो हम लोग डी को आर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डी को हम लोग आर भी बोलते हैं। बस केवल इतना ही परिभाषा लिख दीजिएगा ना कि ये इकाई उत्तरी ध्रुव पर कार्य करने वाले बल को विद्युतीय क्षेत्र कहते हैं, ये भी हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल आपको बुझा गया होगा। चलिए चार नंबर क्वेश्चन हो गया। पांचवा नंबर क्वेश्चन देखिए, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है कि विद्युतीय फ्लक्स या विद्युत फ्लक्स इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है तथा इसे परिभाषित करें। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। क्या है कि देखिए यहाँ पे यह विद्युतीय क्षेत्र तथा क्षेत्रफल का क्षैतिज गुणनफल होता है। क्या होता है, यह विद्युतीय क्षेत्र तथा क्षेत्रफल का क्षैतिज गुणनफल होता है। इसे हम लोग फाई से सूचित करते हैं। यह एक अदिश राशि है। क्या है, यह एक अदिश राशि है। इसका विमीय सूत्र M L three T minus three A inverse होता है, ठीक है। तो बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है कि विद्युतीय फ्लक्स क्या है तथा परिभाषित करें। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। चलिए पांच नंबर क्वेश्चन हो गया। छठा नंबर क्वेश्चन देखिए कि आवेश का क्वांटमीकरण या क्वांटीकरण क्या है। आवेश का क्वांटमीकरण क्या है कि आवेश का परिणाम इलेक्ट्रॉन क्या है कि आवेश का परिणाम इलेक्ट्रॉन का पूर्णांकित गुणज होता है, इसी को आवेश का क्वांटमीकरण कहते हैं। जो Q बराबर आप सूत्र जानते हैं प्लस माइनस एन ही होता है, जो एन गिनती के संख्या होता है एक दो तीन चार यहाँ पे लिखा गया है। बिल्कुल आपको ये भी बुझा गया होगा। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन देखिए कि लॉरेंज बल क्या है कि अगर किसी आवेश को चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जाए, चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जाए तो एक बल कार्य करता है। क्या करता है, एक बल कार्य करता है, इसी को हम लोग लॉरेंज बल कहते हैं। बिल्कुल आपको बुझा गया होगा। चलिए यहाँ पे देखिए अध्यारोपण का सिद्धांत क्या है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। देखिए इसे आपको अभी याद करवाते हैं। देखिए थोड़ा सा बड़ा परिभाषा है ना, आपको लग रहा है ना कि थोड़ा सा बड़ा परिभाषा है। देखिए कैसे छोटा परिभाषा बनता है। देखिए।
कि आवेश का क्या है कि अध्यारोपण का सिद्धांत से क्या आप समझते हैं। देखिए कि किसी विशाल आवेश पर क्या है कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे Q1 है ना, इसी को हम लोग विशाल आवेश कहेंगे, ठीक है। यहाँ पे जो है ना इसी को विशाल आवेश कहेंगे। किसी विशाल आवेश पर अन्य छोटे छोटे, देखिए यहाँ पे छोटे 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 ये एफ है ना, एफ है, यहाँ पे एफ वेक्टर है ना, ये सब फोर्स है यानी बल है, या क्यू है ना जो आवेश है, ये आपको बिल्कुल बुझा गया। देखिए कि किसी विशाल आवेश पर अन्य छोटे छोटे आवेशों के कारण लगने वाला बल आरोपित परिणामित विद्युतीय बल, यह विद्युतीय बल क्या है कि एफ वन ए जो है ना विद्युतीय बल, इस पर आरोपित अन्य सभी आवेश यानी क्यू वन क्यू टू ये सब है ना आवेशित आवेश द्वारा लगने वाले बल को बल के योगफल के बराबर होता है, इसी को अध्यारोपण का सिद्धांत कहते हैं। नहीं बुझाया, नहीं बुझाया फिर से क्या है कि देखिए किसी विशाल आवेश पर अन्य छोटे छोटे, किसी विशाल आवेश है अन्य छोटे छोटे आवेशों पर यानी अन्य छोटे छोटे आवेशों के कारण लगने वाला बल आरोपित परिणामित विद्युत बल, इस पर आरोपित सभी आवेश द्वारा लगने वाले बल को विद्युतीय लगने वाले बल के योगफल के बराबर होता है। क्या होता है, योगफल का ये सब का मान जोड़ दिया जाता है, इसी को हम लोग अध्यारोपण का सिद्धांत कहते हैं। एक बार फिर से आप पढ़िएगा ना तो आपको बिल्कुल ये याद हो जाएगा। इसी परिभाषा, इसी आप फिगर से आप बैठा लीजिएगा कि ये एफ वन है, एफ टू है, एफ थ्री है, ये क्यू आवेश है, यही विशाल आवेश है, ये क्यू वन आवेश है, ये क्यू टू आवेश है, ये क्यू थ्री है, ठीक है, बिल्कुल आपको बुझा जाएगा। चलिए आठ नंबर हो गया। नौवा नंबर क्वेश्चन देखिए कि विद्युतीय शक्ति को क्या है कि विद्युतीय शक्ति को परिभाषित करे तथा इसका एसआई मात्रक लिखो। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। विद्युतीय कार्य करने की दर को विद्युतीय शक्ति कहते हैं, इसे पी से सूचित करते हैं, जो पी बराबर डब्ल्यू बटा टी होता है। इसका यूनिट यानी इसका एसआई मात्रक जूल सेकेंड इनवर्स या वाट होता है। क्या होता है, वाट होता है। बिल्कुल आपको बुझा गया होगा। चलिए बहुत बेहतरीन क्वेश्चन यहाँ पे दसवां नंबर है कि ओम के नियम को लिखे। काथी के नियम को भाई, ओम के नियम को लिखे। देखिए इसी से हम लोग परिभाषा बनाएंगे। क्या है कि अगर किसी चालक तार का प्रतिरोध और ताप नियत हो, क्या है प्रतिरोध और ताप एकदम नियत हो, यानी विभवांतर को भी कहेंगे, यानी विभवांतर का मान प्रवाहित धारा के यानी आई के समानुपाती होता है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग ओम के नियम कहते हैं। काथी कहते हैं, इसी को हम लोग, इसी को हम लोग ओम के नियम कहते हैं। जो भी यहाँ पे समानुपाती का चिन्ह है ना, ये जो हटता है ना तो एक कांस्टेंट आ जाता है। क्या आता है, कांस्टेंट आ जाता है, जो के है, जो भी बराबर आई टी कहिए या के के आई कहिए, ठीक है, यही सूत्र हो जाता है। चलिए इसमें आपको दस के यहाँ पे और क्वेश्चन है, ठीक है, लेकिन आपको दस दस को आपको कराएंगे, ठीक है, यस को आपको बताएंगे, दस दस को याद करने में आपको थोड़ा सा भी दिक्कत नहीं होगा। एक बार ध्यान से जिस तरह आपको समझाया है ना कि विद्युतीय क्षेत्र रेखा को परिभाषित करें, इस तरह फिगर बनाना है, इस तरह आपको समझना है, आवेश के गुणों को कैसे आपको याद करना है, यानी कैसे आपको जिस तरह आपको समझाया है ना, एक बार केवल आपको समझ समझ के आप पढ़िएगा ना, यानी रटिएगा ना, यानी रटना का कोई जरूरत नहीं है, रटिएगा मत, केवल एक बार ध्यान से जिस तरह आपको समझाए ना उस तरह आप समझ के एक बार केवल पढ़िएगा तो बिल्कुल ये सभी क्वेश्चन आपके दिमाग में फिट हो जाएगा, यानी इससे बाहर आ ही नहीं सकता है। एकदम बेहतरीन यानी तगड़ा वाला क्वेश्चन आपको कराने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए अब मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में। चैनल को अभी तक भाई आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं ना तो चैनल को जरूर से जरूर आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में।